नमस्कार, स्वागत है सभी आंगनबाड़ी बहनों का आज के इस नए वीडियो में। तो जैसा कि आज की ये वीडियो सभी आंगनबाड़ी सेविकाओं के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण है। जैसे कि इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि icds विभाग की तरफ से एक लेटर जारी किया गया है, जिस लेटर में आंगनबाड़ी सेविकाओं को जो मशीनें उपलब्ध कराई गई हैं, जैसे कि वृद्धि निगरानी यंत्र और जो बच्चों के माता पिता के मापने हेतु जो यंत्र आपको उपलब्ध कराए गए हैं, उसी के संबंध में एक जांच होने वाली है। वो किन जिलों की जांच होने वाली है और किन सेविकाओं को क्या क्या करना होगा, आपको इस वीडियो में क्लियरली जानकारी मिलने वाली है। तो आप सभी से एक छोटी सी रिक्वेस्ट है कि आप लोग इस वीडियो को लाइक जरूर कर दीजिएगा और इस वीडियो को सभी आंगनबाड़ी सेविकाएं लास्ट तक जरूर देख लीजिएगा। जैसे कि देख सकते हैं कि आज की ये जो लेटर जारी हुई है वो यहाँ पे दिनांक देख सकते हैं बीस एक दो हज़ार बाईस और इस लेटर को जारी करने वाले हैं बिहार सरकार समेकित बाल विकास सेवाएं icds निदेशालय बिहार की तरफ से ये लेटर जारी हुआ है और कल ही इस लेटर को जारी किया गया है और आज और कल दो दिनों तक ये जांच चलने वाली है। इस लेटर की जो संचिका संख्या है दो सौ तिरपन। इस लेटर को जारी करने वाले हैं नोडल पदाधिकारी पोषण अभियान, यानी कि ये बिहार के लिए लेटर जारी किया गया है। और यहाँ पे देख सकते हैं जो जो दो जिलों का नाम यहाँ पे दिया गया है, जिला प्रोग्राम पदाधिकारी नालंदा एवं जहानाबाद। तो इन दो जिलों में ये जांच होने वाली है और किन विषयों पे यहाँ पे जांच होगी, यहाँ पे देख सकते हैं कि जो इसका विषय दिया गया है, वृद्धि निगरानी यंत्र की वास्तविक स्थिति की जांच हेतु नामित टीम का भ्रमण कार्यक्रम। तो इन दो इन दो जिलों में जो वृद्धि निगरानी यंत्र की जो वास्तविक स्थिति है उसकी जांच होने वाली है। नीचे मैं आपको बताऊंगा कि, कि किस प्रकार से आपको तैयारियां करनी है। तो आप सभी को ये वीडियो पसंद आ रही हो तो इस वीडियो को लाइक करें। और देखिए महाशय, उपर्युक्त विषय के संबंध में सूचित करना है कि आपके जिलों में आंगनबाड़ी केंद्रों के बच्चों की वृद्धि निगरानी सही सही प्राप्त करने हेतु निगरानी यंत्र प्रदान की गई है। उपलब्ध कराए गए वृद्धि निगरानी यंत्रों जैसे कि इन्फेंट वेटिंग मशीन और mother and child weighing machine की वास्तविक स्थिति की जांच हेतु दिनांक, यहाँ पे आप लोग देखिएगा दिनांक इक्कीस एक दो हज़ार बाईस और बाईस एक दो हज़ार बाईस, यानी कि आज और कल दो दिनों तक ये जांच होने वाली है। और नीचे में आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जिलों का नाम दिया गया है, किन किन जिलों में ये जांच होने वाली है, किन परियोजना में यह जांच होने वाली है और कितने वृद्धि निगरानी यंत्रों की जांच होने वाली है और किनके द्वारा ये जांच किया जाएगा। जैसे कि नालंदा जिला के जो हरनौत परियोजना है, उन परियोजना में साठ साठ जो मशीनें दी गई हैं उनका यहाँ पे जांच होगा और यहाँ पे जांच करने वाले जांच दल का भी नाम दिया गया है। दूसरा यहाँ पे जहानाबाद जहानाबाद ग्रामीण की जो परियोजना है उसमें भी साठ साठ जो मशीनें हैं उसकी जांच होगी और इस पे यहाँ और इसके लिए यहाँ पे टीम का जो गठन किया गया है वो यहाँ पे उनका नाम दिया गया है।
निर्देशानुसार जिला प्रोग्राम पदाधिकारी से अनुरोध है कि उपयुक्त परियोजना से कम से कम साठ केंद्रों का सूची के साथ वृद्धि निगरानी यंत्र जैसे कि infant weighing machine and mother and child weighing machine संबंधित परियोजना कार्यालय में जांच हेतु मंगाकर रखा जाए तथा संबंधित जिला परियोजना के समन्वयक या सहायक जांच कार्यों में सहयोग करेंगे। साथ ही अनुरोध है कि भ्रमण टीम हेतु आवासन, भोजन इत्यादि की व्यवस्था भी करना चाहेंगे। यहाँ पे नीचे देख सकते हैं कि जो नोडल पदाधिकारी पोषण अभियान के आ, अधिकारी हैं उनका यहाँ पे सिग्नेचर दिया गया है। बीस एक दो हज़ार बाईस का यहाँ पे डेट भी दिया गया है। देखिए आपको क्या करना है, जो ये नालंदा जिला और जहानाबाद की जिला की जो आंगनबाड़ी सेविका है, जैसे कि हरनौत परियोजना और ग्रामीण जहानाबाद ग्रामीण परियोजना की जो साठ साठ आंगनबाड़ी केंद्रों की जांच होने वाली है, infant weighing machine and mother and child weighing machine, तो इनकी जो स्थिति है वो वास्तविक स्थिति क्या है। जैसे कि आपके द्वारा जो शिकायतें प्राप्त हो रही थी कि हमारे आंगनबाड़ी केंद्रों पर इसकी मशीन की स्थिति ठीक नहीं है, तो आपको कुछ नहीं करना है। और ये सभी जिलों के लिए नहीं है, सिर्फ दो जिलों के लिए ही जारी किया गया है। तो दो जिलों की जो आंगनबाड़ी सेविकाएं हैं उनको, तो आपके आंगनबाड़ी केंद्रों पर जो मशीनें खराब हैं तो ये जो जांच दल आपके आंगनबाड़ी केंद्रों पर जांच करने के लिए पहुंचेंगी, तो खराब ही जो मशीन है उसको दिखानी है ताकि जो icds विभाग है उसको ये रिपेयर करके आपको फिर से वो मशीनें उपलब्ध करा दी जाए। तो आज के इस वीडियो में फिलहाल इतना ही। आप सभी को आज की ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें एंड ये जो नालंदा जिला और जहानाबाद की आंगनबाड़ी सेविका है तो उनके साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें। तो मिलते हैं फिर किसी नए टॉपिक नई जानकारी के साथ, तब तक के लिए आप सभी का वीडियो देखने के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। जय हिंद।